Hello my dear friends, आप लोग कैसे हैं? स्टेनो मोटिवेशन में आपको स्वागत है। और cut off की बात करें अगर 2023 की, तो अभी तो आपकी जो cut off है, आप लोगों को मार्क्स नहीं पता चले हैं कि आपके नॉर्मलाइजेशन में कितने बढ़े हैं। लेकिन अगर हम फाइनल cut off की बात करें कि in comparison to this cut off final में क्या रहेगी, तो 20 प्लस आप मान लीजिए, ठीक है, 20 के आसपास, 20 से कम होने के चांसेस बहुत कम है। जैसे मान लीजिए आप, आपके अगर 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 अभी 135 हैं, ठीक है, तो 145 प्लस आपकी cut off रह सकती है। लेकिन किसी भी कैटेगरी से आपका सिलेक्शन हुआ हो, ये जो सेफ स्कोर है आपका इस cut off से 20 प्लस ही होना चाहिए और उससे ज़्यादा भी जा सकता है। इसलिए हम हमेशा कहते हैं कि आपका जो मेन फोकस है सबसे पहले आपके रिटन पे जाना चाहिए। आप रिटन में इतनी मेहनत करें, इतनी मेहनत करें कि आपका जो स्कोर हो that will be safe और शॉर्ट एंड, ठीक है, साथ में चलेगी। इसलिए अगर किसी ने पहली बार अप्लाई किया हो तो वो ध्यान रखें कि अब इस स्किल टेस्ट के बाद जब वो तैयारी करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, या फिर अभी उनकी कंटिन्यू है, तो पूरी जान लगा दें, इंग्लिश में बेहतर करें एकदम। अगर आपके 90 के आसपास इंग्लिश में आते हैं, ठीक है, और रीजनिंग आपको पता ही है अच्छी आती है, इसमें ज़्यादा टफ नहीं आती है। रीजनिंग में अगर आपके 40 भी आ गए तो 90 प्लस 40, ठीक है, 130 ये हो गया, और 20 प्लस मार्क्स अगर आपके जीके में आ गए तो आपका जो स्कोर होगा, ठीक है, ग्रेड डी के लिए वो सेफ हो जाएगा। तो और cut off जैसे बताया 20 प्लस के आसपास रहने वाली है, लेकिन फिर भी आपको cut off की वजह से परेशान नहीं होना है, ठीक है, सिर्फ यही नहीं खुश रहना cut off कितनी आएगी, क्योंकि cut off से अब आपका जो रिटर्न स्कोर है वो चेंज होने वाला नहीं है। तो आप अपना स्किल का कंटिन्यू रखें और ध्यान रखें कि अगर आपको लगता है इस बार आपका रिटर्न ज़्यादा अच्छा नहीं हुआ है तो बहुत अच्छे से तैयारी करें। प्रीवियस ईयर के आप SSC CGL के जितने भी आ, ये रीजनिंग के क्वेश्चन हैं, है ना, जीके के क्वेश्चन हैं, इंग्लिश हैं, इनको सारा लगा डालिए। एमटीएस है, SSC CGL, MTS, CHSL, इनके सबके प्रीवियस ईयर की प्रैक्टिस करते रहिए। इससे आपका क्या है, कॉन्फिडेंस बूस्टअप होगा और आपको आइडिया मिलेगा, नई नए नए तरह के जो क्वेश्चन हैं वो आपके सामने रहेंगे और आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। और ssc steno का तो आप करते ही रहिए, प्लस ये भी लगाइए आप। तो आप अगर डी के लिए आप सेलेक्ट होना चाहते हैं, कोई नहीं चाहेगा डी के लिए, हमेशा हर कोई सी के लिए तैयार होना चाहता है। तो 150 प्लस जो है, अगर 150 के आसपास अगर आते हैं तो आप श्योर हो जाते हैं कि हाँ आपका डी में हो जाएगा। और अगर आपके नंबर अच्छे आते हैं तो आपके मनपसंद जगह पे पोस्टिंग और मनपसंद का डिपार्टमेंट मिलने के भी चांस बढ़ जाते हैं। इसलिए अपना पूरा फोकस ज़्यादा लगाएँ रिटन में, क्योंकि जो शॉर्ट हैंड होती है वो हर किसी के लिए इक्वल है, सेम है, ठीक है, और वो हमेशा वैसी ही आती है। तो उसको अगर आप दिन में 2 से 3 घंटे दे रहे हैं तो आप रिटन के लिए 5 आवर दीजिए, अच्छा स्कोर बनाइए ताकि आप फाइनल तक फाइट कर सकें। Thank you.